स्टूडेंट्स, तो 11th physics chapter motion in a plane, और हम पढ़ रहे थे CIRCULAR MOTION। ठीक है, मैंने बताया था CIRCULAR MOTION को हम थोड़ा डेप्थ से पढ़ेंगे। तो CIRCULAR MOTION का फर्स्ट लेक्चर हमने कल किया था कंप्लीट, और उसमें हमने पढ़ा था linear velocity, angular velocity, linear displacement, angular displacement. ठीक है, इनका रिलेशन क्या है, CIRCULAR MOTION होता क्या है, तो ये सब चीज़ हमने पिछले लेक्चर में कंप्लीट की थी। अगर आपने ये वीडियो नहीं देखा है तो उस वीडियो को देख कर आए, तभी ये आगे का समझ में आएगा आपको। और आज हम उससे आगे का कंसेप्ट क्लियर करेंगे। ठीक है, हम इसको थोड़े स्लो बेस में ले रहे हैं ताकि आपका बेस स्ट्रांग हो जाए। ठीक है, CIRCULAR MOTION केवल यही नहीं है कि if an particle moving in a circle then a centripetal force experience F is equal to M V square upon R, that is finish. बहुत सारा डेप्थ होता है इसके अंदर, तो हम डेप्थ को आप कोशिश कर रहे हैं कि आपको डेप्थ के साथ टीचिंग दें, तो जुड़े रहें और पढ़ते रहें हमारे साथ CIRCULAR MOTION। ठीक है, तो CIRCULAR MOTION में पहले हमने क्या देखा था कि सर्कल एक चक्कर वाला मोशन था कि पार्टिकल्स ऐसे मूव कर रहा है, और इसमें देखिए ये जो वेलोसिटी होती थी लीनियर वेलोसिटी होती थी इसकी, ठीक है, लीनियर वेलोसिटी, और इसकी एंगुलर वेलोसिटी इनसाइड होती थी जहाँ से हम देखते थे। ठीक है, वो एक्सियल वेक्टर लेते थे ए बी ऐसे करके। अच्छा जी, ये चीज़ समझ में आ गई हमें, दैट इज़ ये होता था थीटा, और इसको बोलते थे हम एंगुलर डिस्प्लेसमेंट। क्लियर था एंगुलर डिस्प्लेसमेंट ऐसे, ये एस हो, ये आर हो, ये आर हो, ये थीटा हो, तो इसका रिलेशन भी पढ़ते थे S is equal to R theta. Theta क्या होता था यहाँ, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट। ठीक है, जो कि एक वेक्टर क्वांटिटी है, और कैसा वेक्टर है, एक्सियल वेक्टर है। एक्सियल वेक्टर कौन से होते हैं, जो अलोंग द एक्सिस होते हैं। डायरेक्शन मोशन कैसे निकालते हैं, इन द डायरेक्शन ऐसे करके थंब आउटसाइड, तो इसमें एंगुलर डिस्प्लेसमेंट की डायरेक्शन आउटसाइड, और अगर ये मोशन हो तो थंब इनसाइड आ रहा है तो एंगुलर डिस्प्लेसमेंट की डायरेक्शन इनसाइड। क्लियर है, तो S is equal to R theta पढ़ा था। एक हमने पढ़ा था लीनियर वेलोसिटी और angular velocity, V is equal to R omega. ठीक है, V is equal to R omega या omega is equal to V by R. Clear है, omega is equal to V by R. Omega को बोलते थे एंगुलर वेलोसिटी, ठीक है, जिसकी यूनिट रेडियन पर सेकंड होती थी। अब यहाँ से हम आगे बढ़ रहे थे कि तो हमने देखा कि omega is equal to V by R, ठीक है, CIRCULAR MOTION में होता है। तो रियलिटी में जो omega is equal to V by R है, इसमें हमने बताया है कि we perpendicular होता है इसमें, यानी ओमेगा और we perpendicular है। देखिए यहाँ पर ये वी है और ओमेगा देखिए इसके अलोंग है, तो ये देखिए हमेशा परपेंडिकुलर होगा, ये भी होगा तो ये इसके परपेंडिकुलर होगा। तो इसका मतलब ओमेगा, ठीक है, और वी कौन सा लेना है हमें, परपेंडिकुलर वाला लेना है। ठीक है, देखिए क्वेश्चंस करते हैं, कुछ समझ डाउट आपका क्लियर होगा कि सपोज करो ये कोई ए पॉइंट है और यहाँ से सपोज करो 4 मीटर एक पार्टिकल्स है जो ऐसे चल रहा है 20 मीटर पर सेकंड की स्पीड से, और ये पॉइंट है बी, ठीक है। आपसे पूछा कि एंगुलर वेलोसिटी बताओ at point B, angular velocity at point B. तो सिंपल सिंपल लिख देंगे हम, omega is equal to V perpendicular by R. देखिए बी परपेंडिकुलर ही है ये आर के, वी आर के परपेंडिकुलर है, तो omega is equal to 20 upon 4, that is 5 radian per second. Clear हो गया, omega is equal to 5 radian per second. चलो जी बहुत अच्छे। अब वो कह रहा है कि चलो जी पार्टिकल चलता हुआ ऐसे ऐसे यहाँ पहुँच गया, सपोज करो सी पॉइंट पर, और जब हमने देखा तो ये एंगल बना रहा था ऐसे करके 53 डिग्री। क्लियर। अब आपसे पूछा कि अब बताओ सी पॉइंट पर इसकी वेलोसिटी, ठीक है, सी पॉइंट पर इसकी एंगुलर वेलोसिटी। अब क्या करना है, अब देखिए हमें अब समझ में आ रहा है कि क्या अब ये इसकी परपेंडिकुलर डिस्टेंस है, ये इसकी परपेंडिकुलर डिस्टेंस आएगी, ठीक है। तो अगर ये इसकी परपेंडिकुलर डिस्टेंस है ये वाली, तो इसका मतलब है कि जो v है वो ऐसे आना चाहिए, v के कंपोनेंट्स होने चाहिए, यानी ये जो 20 है, ये जो 20 है ऐसे जो आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है, इसके कंपोनेंट्स हो गए यहाँ पर। भाई ये अगर r है तो b इसके परपेंडिकुलर आएगा, और इस r को हम निकाल सकते हैं। देखिए ध्यान से, ये एंगल आपको याद होगा 53 का एंगल, ठीक है, 53, 53 होता है तो यहाँ कितना होता है 4, यहाँ कितना होता है 3, और ये कितना होता है 5। तो चेक कर लीजिए, इसका मतलब है अगर यहाँ 4 है तो यहाँ कितना होगा 3, तो इसका मतलब ये कितना होगा 5। क्लियर है, ये 5 हो गया आपका, ये 3 होगा। तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस आर की वैल्यू तो आपको सब मिल गई, कितनी 5। अब देखिए एंगल, और इसके दो कंपोनेंट्स हो गए वेलोसिटी के, एक ऐसे और एक ऐसे, ठीक है। ये हो गया आपका एंगल थीटा। अब कितना हो गया एंगल, एंगल चेक कर लेते हैं, ये 53, ये 90, ये 37, ये 90, तो ये 53। तो इसका मतलब है ये जो, जो कंपोनेंट्स है वेलोसिटी का, ये वाला, ये कितना हो गया आपका 20 कॉस 53, और ये वाला हो गया 20 साइन 53। क्लियर है। तो हमें कौन सा कंपोनेंट चाहिए, हमें परपेंडिकुलर कंपोनेंट चाहिए, दैट इज 20 कॉस 53। तो यहाँ पर जो ओमेगा की वैल्यू होगी वो होगी 20 कॉस 53 बाय 5। क्लियर है। कॉस 53 की वैल्यू थ्री बाई फाइव, फाइव फोर ज़ा ट्वेल्व, ओ सॉरी ट्वेंटी, फोर थ्री ज़ा twelve, twelve upon five, that is two point four radian per second. आया समझ में तो कुछ बी परपेंडिकुलर का क्या रोल होता है, तो ऐसे बी परपेंडिकुलर का रोल होता है, ठीक है। तो ये हमें याद रखना है कि अगर हम एंगुलर वेलोसिटी निकालते हैं तो वी परपेंडिकुलर लेना है किसके, आर के, वी परपेंडिकुलर आर, ठीक है, ये चीज़ याद रखनी है। चलिए एक क्वेश्चन और कर लेते हैं ताकि आपको डाउट क्लियर हो जाए। ये ए पॉइंट यहाँ से फोर मीटर आगे कोई पार्टिकल्स है जो ऐसे चल रहा है फोर्टी फाइव एंगल पर, और इसकी जो स्पीड है वो है twenty root two metre per second. आपसे पूछा फाइंड एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा, ठीक है। तो एंगुलर वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या पढ़ा है हमने, इसको मान लो बी पॉइंट है, तो हमने पढ़ा है omega is equal to V perpendicular R. ये देखिए ये आर है, क्या ये इस बी के परपेंडिकुलर है? इस बी के परपेंडिकुलर नहीं है, तो इसका मतलब है हमें इस बी के कंपोनेंट्स बनाने पड़ेंगे। एक कंपोनेंट्स ये है, एक कंपोनेंट्स ये हो गया, ठीक है। यहाँ थीटा बन रहा है तो ये हो गया आपका twenty root two cos forty five, और ये वाला हो गया twenty root two sine forty five. Clear है? तो अब हमें जो बी का परपेंडिकुलर रखना है वो कौन सा रखना है, ये या ये या ये, ये रखना है, क्योंकि ये है परपेंडिकुलर इस वी आर के, ठीक है। ये आर है तो इसके परपेंडिकुलर ये है, तो इसे हम रखेंगे omega is equal to twenty root two sine forty five upon four, that is twenty root two sine forty five की वैल्यू होती है one by root two, that is four, ये इससे कट गया, फोर फाइव ज़ा twenty, that is five radian per second. तो क्लियर हो गया होगा ये कंसेप्ट आपका, ठीक है, कि ओमेगा निकालना है तो ओमेगा जब भी कभी भी फाइंड करोगे तो बी का परपेंडिकुलर वाला कंपोनेंट्स लेना है जो आर के परपेंडिकुलर हो, आर के परपेंडिकुलर हो बी का वो कंपोनेंट्स लेना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब इस पर नंबर ऑफ क्वेश्चंस कर सकते हो आप, ठीक है, वो केवल टाइम पास ही होगा, कितने भी क्वेश्चंस कर लीजिए, केवल कंसेप्ट करना होता है। मैंने पहले बोला बार बार कि कंसेप्ट को क्लियर कीजिए, नंबर ऑफ क्वेश्चन भाई आप नंबर ऑफ बुक उठा लीजिए, एक ही पॉइंट पर आपको नंबर ऑफ क्वेश्चंस मिलेंगे। अगर हम नंबर ऑफ क्वेश्चन बनाएँगे तो फिर तो आप समझ ही रहे हो कि हमारा एक ही टॉपिक कंप्लीट नहीं होगा, कितने भी बना लीजिए, हमारे पास बीसों राइटर की बुक है, तो हमारे पास होना क्या है कि हमें कंसेप्ट को पकड़ना है, ठीक है। कंसेप्ट को पावर बनाएँगे तो आप न्यूमेरिकल्स ईजिली सोल्व कर सकते हो, कहीं से भी ट्राई करेंगे तो आप इजीली सोल्व करेंगे। चलिए अब आगे बढ़ते हैं इससे केस। तो ये हो गया आपका ओमेगा का रिलेशन, ठीक है, ओमेगा।
तो ओमेगा होता है V perpendicular by R. Clear हो गया। चलिए जी आगे बढ़ते हैं। अच्छा, ओमेगा का एक और रिलेशन होता है, ओमेगा का अगर एक और रिलेशन होगा फ्रीक्वेंसी के साथ तो वो होता है टू पाई एफ। फ्रीक्वेंसी क्या होती है? Number of round in one second. अब कोई पार्टिकल है वो 360 घूमने पर कितना फ्रीक्वेंसी हो जाएगी, तो समझ में आ रहा है टू पाई एफ, ठीक है। तो इसका ओमेगा का एक और फॉर्मूला है omega is equal to two pi F. Clear है। अच्छा, एक और देखते हैं टी इज इक्वल टू क्या होता है। टी इज इक्वल टू होता है one by F. Time period is equal to frequency होता है, तो time period is equal to frequency, ठीक है। तो ओमेगा का हमें एक और फॉर्मूला मिल सकता है यहाँ से, omega is equal to two pi upon T. देखिए ध्यान से, एफ के प्लेस पर वन बाई टी पुट कर लेना, एफ के प्लेस पर भाई एफ इधर ले लीजिए, तो एफ के प्लेस पर क्या पुट कर लेंगे हम, वन बाई टी। तो वन बाई टी पुट करोगे तो टू पाई बाई टी, ठीक है। तो ओमेगा के और रिलेशन भी आ गए हमारे पास, तो ये कर सकते हैं। चलिए बहुत बढ़िया। अब पढ़ते हैं हम इसमें एक्सिलरेशन। एक्सिलरेशन पढ़ना है कि when a particle is moving in a circular path, तो उसके पास एक्सिलरेशन होगा या नहीं होगा, अगर होगा तो कौन सा होगा और क्या होगा, ठीक है। एक्सिलरेशन पढ़ते हैं हमारे थोड़ा सा। तो देखिए ध्यान से कि अगर कोई पार्टिकल सर्कल में मूव कर रहा है ऐसे, तो उसकी ये भी वेलोसिटी है, इधर देखेंगे तो ये भी वेलोसिटी है, यहाँ देखेंगे तो ये भी वेलोसिटी हो गई, ये भी वेलोसिटी हो गई, ठीक है, ये ओ सेंटर हो गया। तो पहले एक बात बताइए कि क्या यहाँ पर वेलोसिटी चेंज हो रही है? भाई if a particle is moving in circular path its velocity change और नॉट, बताइए। तो इसकी वेलोसिटी चेंज हो रही है, ठीक है, वेलोसिटी चेंज क्यों चेंज हो रही है? क्योंकि इसकी डायरेक्शन चेंज हो रही है। और वेलोसिटी कैसी क्वांटिटी है? वेक्टर क्वांटिटी है। यहाँ वेलोसिटी की डायरेक्शन ये है, यहाँ वेलोसिटी की डायरेक्शन ये है, यहाँ वेलोसिटी की डायरेक्शन ये है। तो वेलोसिटी चेंज किसके कारण? चेंज ऑफ डायरेक्शन, ठीक है, चेंज ऑफ डायरेक्शन फर्स्ट समझ लीजिए। तो एक्सीलरेशन क्या होता है? आपने समझा है कि एक्सीलरेशन क्या होता है? एक्सीलरेशन होता है चेंज इन वेलोसिटी।
Change in velocity upon time, यानी वेलोसिटी के चेंज होने से क्या एक्सेलरेशन आएगा? यस, वेलोसिटी के चेंज होने से एक्सेलरेशन आएगा। अब यहाँ पर वेलोसिटी चेंज हो रही है, अगर वेलोसिटी चेंज हो रही है तो वो डायरेक्शन वाइज चेंज हो रही है, तो उसके पास एक एक्सेलरेशन आ गया जिसे हम बोलते हैं सेंट्रीपीटल एक्सेलरेशन, ठीक है। यानी चेंज ऑफ डायरेक्शन की वजह से जो एक्सेलरेशन आएगा उसको हम बोलते हैं सेंट्रीपीटल एक्सेलरेशन। याद रखना है आपको, सेंट्रीपीटल एक्सेलरेशन, जिसे हम ए सी से डिनोट करते हैं। क्लियर हो गया? कैसे मिला सेंट्रीपीटल एक्सेलरेशन? वेलोसिटी के चेंज होने से। वेलोसिटी का चेंज क्या हुआ? वेलोसिटी की डायरेक्शन चेंज हुई है, तो वेलोसिटी की डायरेक्शन चेंज होने की वजह से जो एक्सेलरेशन आता है उसको हम बोलते हैं सेंट्रीपीटल एक्सेलरेशन। और इसकी डायरेक्शन क्या होती है? इसकी डायरेक्शन टुवार्ड्स द सेंटर होती है, ठीक है। इसकी जो डायरेक्शन है, डायरेक्शन की बात करें, इसकी डायरेक्शन क्या होती है? टुवार्ड्स सेंटर, यानी ये सेंटर की तरफ लगता है। कहाँ लगता है? अलोंग रेडियस, ठीक है। तो अगर ये रेडियस है तो इधर लगेगा ए सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन, ये रेडियस है तो इधर लगेगा सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन, ये रेडियस है तो इधर लगेगा सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन, और ये रेडियस है तो इधर भी लगेगा सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन, ठीक है। तो क्लियर हो गया सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन क्या है। सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन कब आता है? Change of direction of velocity, यानी वेलोसिटी के चेंज होने से। वेलोसिटी क्यों चेंज हुई? वेलोसिटी डायरेक्शन चेंज होने की वजह से चेंज हो गई, तो उसकी वजह से जो एक्सेलरेशन आया उसका नाम सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन है। उसकी डायरेक्शन क्या है? Toward the centre along the radius. Clear? तो एक टाइप का हमारा एक्सेलरेशन हो गया जिसे हम बोलते हैं सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन। चलिए जी सेकंड टाइप पढ़ते हैं। तो फर्स्ट टाइप का समझ में आ गया आपको सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन। तो एक एक्सेलरेशन आ गया हमारा सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन। किसके कारण आया है? Due to change of direction of velocity. Direction कैसे होती है? Towards the centre.
along the radius. ठीक है जी, चलो जी दूसरे प्रकार की बात करते हैं, सेकंड टाइप, ये सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन है। तो वी ऐसे, ठीक है। अब सपोज करो बी का मैग्नीट्यूड ही चेंज हो जाए, ठीक है, अज्यूम, ठीक है, अज्यूम करते हैं हम इसे, let the magnitude of V change, ठीक है, तो मैग्नीट्यूड के चेंज होने की वजह से एक एक्सेलरेशन और आएगा जिसे हम बोलते हैं टेंजेंशियल एक्सेलरेशन। क्लियर है? वो जब ही आएगा जब v का मैग्नीट्यूड चेंज होगा। अगर v का मैग्नीट्यूड चेंज नहीं हुआ तो सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन तो रहेगा ही, क्योंकि डायरेक्शन तो चेंज होनी ही होनी है। तो the magnitude of v change, an acceleration is in the motion is called tangential, tangential acceleration, जिसे हम बोलते हैं एटी। क्लियर है? ये केवल तभी आएगा तब मैग्नीट्यूड चेंज हो, ठीक है। अगर मैग्नीट्यूड चेंज नहीं है तो केवल सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन ही आएगा। यानी इसका मतलब है कि ये जो एक्सेलरेशन आएगा टेंजेंशियल, ये आएगा मैग्नीट्यूड के चेंज होने की वजह से, ठीक है। D V by D T, magnitude मतलब वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड क्या होता है रियलिटी में, वेल, वेल, ये जो है वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड क्या होता है रियलिटी में, ये स्पीड होती है, ठीक है। तो स्पीड चेंज होने की वजह से जो एक्सेलरेशन आएगा उसे हम टेंजेंशियल एक्सेलरेशन बोलते हैं, ठीक है जी। तो ये, ये जब ही आएगा जब मैग्नीट्यूड भी चेंज होगा। अच्छा, इसकी डायरेक्शन क्या होती है? इसकी डायरेक्शन अलोंग द टेंजेंस, टेंजेंट ही होती है। इस डायरेक्शन अलोंग द टेंजेंट, ठीक है। अब कैसे होगी? सपोज करो कि v अगर इंक्रीज हो रहा है तो its direction in the direction of v, तो जो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन है its direction along V, यानी अगर वी ऐसे है तो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन भी इसी के साथ होगा। अगर स्पीड या वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड की डायरेक्शन डिक्रीज हो रही है तो ये इसके जस्ट अपोजिट होगा, it's opposite to along B, यानी फिर ये ऐसे होगा कि बी ऐसे और ये इसके अलोंग ऐसे होगा। क्लियर है? दो चीज़ आ गई समझ में आपको? अच्छा जी, थर्ड एक और होता है इसमें, थर्ड उसको पढ़ते हैं, फिर फिर पढ़ते हैं फोर्थ को, ठीक है। अभी तक आपको एक्सेलरेशन पता होगा कि एक्सेलरेशन एक ही होता है, नहीं, एक्सेलरेशन के देखिए टाइप्स आ गए। फर्स्ट सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन क्लियर हो गया, किसके कारण? Change of direction of velocity, ठीक है। सेकंड वाला मैग्नीट्यूड के चेंज होने की वजह से आता है। थर्ड इनका नेट होता है, ठीक है, नेट। इधर कौन सा ए सी सपोज करो और इधर कौन सा ए टी, तो इनका जो नेट होगा वो किधर, कुछ इधर होगा और इसको बोलते हैं हम ए नेट, ठीक है। तो इनका नेट इधर आ गया, तो ये थर्ड टाइप का एक्सेलरेशन होगा आपका, थर्ड टाइप ए नेट। और ए नेट को हम लिखेंगे, समझ में आ रहा है आपको, ए सी का स्क्वायर प्लस ए टी का स्क्वायर। भाई सिंपल है, ए नेट निकालेंगे तो कैसे निकलेगा, ए, ए सी का स्क्वायर प्लस ए टी का square plus two A C A T cos theta. अब कॉस इनके बीच में कितना है 90, तो कॉस 90 की वैल्यू जीरो होती है, तो इसका मतलब इनका जो नेट निकालेंगे वो सीधा सीधा ए सी का स्क्वायर प्लस ए टी का स्क्वायर आ जाएगा। ए सी क्या है, सेंट्रीपिटल एक्सीलरेशन, ए टी क्या है, टेंजेंशियल एक्सीलरेशन, ठीक है। सेंट्रीपिटल एक्सीलरेशन डायरेक्शन की वजह से, टेंजेंशियल एक्सीलरेशन इसके मैग्नीट्यूड की वजह से। तो अगर हम बात करें, जैसे अभी यहाँ और देख लीजिए कि सेंट्रीपिटल का फॉर्मूला क्या होता है, फाइंड करना हो तो V square upon R, centripetal acceleration का फॉर्मूला होता है वी स्क्वायर अपॉन आर, ठीक है। या फिर होता है एंगुलर के टर्म्स में लिखो तो R omega square, R omega square, भाई V is equal to R omega लिख दीजिए, तो R square omega square, R से आर पावर कट जाएगी, that is R omega square. आ रहा है समझ में? वही वी का रिलेशन क्या है, आर ओमेगा, तो वी के प्लेस पर आर ओमेगा लिख लीजिए, तो R square omega square upon R, इससे पावर कट गई तो A C equal to R omega square, यानी दोनों टर्म्स हम सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन के लिए लिखते हैं। और टेंजेंशियल का क्या फॉर्मूला है, A T is equal to D B by D T, clear है। तो ये टेंजेंशियल, वो सेंट्रीपिटल, और ये हो गया इनका नेट, क्लियर है। ये है इनका नेट, ए सी का स्क्वायर प्लस ए टी का स्क्वायर, तो हम इसे ऐसे निकाल लेंगे। तो ये थ्री टाइप के आपके एक्सेलरेशन हो गए।
सिंपल है, इनकी डायरेक्शन आप समझ रहे हो। देखिए परपेंडिकुलर, अगर ये डिक्रीज भी होता तो ऐसे होता, तो ये ए सी, ये ए टी और इनका ए नेट इधर आ जाता, इनके बीच में अब भी एंगल कितना होता, 90। तो क्लियर है। तो ये कंसेप्ट था आपका एक्सेलरेशन का। तो इसमें हमने थ्री टाइप के एक्सेलरेशन पढ़ कर ली है अभी तक, सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन, टेंजेंशियल एक्सेलरेशन और नेट एक्सेलरेशन, ठीक है, इन दोनों का नेट। इसके बाद अभी एक और रहता है हमारे पास एंगुलर एक्सेलरेशन, ठीक है, उसे हम अपने नेक्स्ट टर्म में करेंगे और इसके न्यूमेरिकल्स भी करेंगे, ठीक है, नेक्स्ट टर्म में। तो आप यहाँ तक का कंसेप्ट क्लियर कीजिए और जो भी कंसेप्ट है उसे मैंने पहले बताया आपको, कंसेप्ट के साथ पढ़िए, ठीक है, यानी बेस को आप स्ट्रॉन्ग कीजिए, क्योंकि बेस स्ट्रॉन्ग है तो आपका सब्जेक्ट स्ट्रॉन्ग है, और यही है हमारे Root of Study का प्रोग्राम। तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, जुड़े रहें Root of Study के साथ।